इंदोर में COVID-19 वैक्सीन का टिका करन कई अस्पतालों में किया जा रहा है डॉक्टर तरुन गुपता का कहना है कि तकरीबन साहत प्रतीशत से ज्यादा लोगों का टिका करन किया जा चुका है और टिका करन की प्रक्रिया अभी बिजारी है कोईट-19 वैक्सीन का टीका करण इंदोर के कई अस्पतालों में क्या जा रहा है डॉक्टर तरुन गुपता टीका करण अधिकारी का कहना है कि 16 जनवरी 2021 से टीका करण की शिरुवात की गई थी जो कि लगातार जारी है टीका करण के पहले चरण में स्वास्त कर्मचारियों क इसने टीका लगाया गया है वहीं दूसरे चरण में फ्रेंट-लाइन वरकर्स को टीका करण शार्षन के आदेश अनुसार टीका करने की बात अधिकारियों ने कही है हमारा जो हेल्थ केर वरकर का टीका करने है वो 16 जन्वरी से स्टार्ष हुआ था और अभी तक हमने करीब 26,890 हेल्थ केर वरकर को वेक्सिनेट किया जा चुका है इसके लिए करीब हमारी अभी जो लास्ट हमारा सेशन हुआ था करीब 105 जगे हमने किया था जिसमें की 105 टीमों ने अलग-अलग एरियाज में हमने वेक्सिनेशन किया था तो करीब हम जो हमारा काफी जो टार्गेट है उसे 60 परसेंट को हम अभी तक अचीव कर सके हैं इसके बाद 2nd phase में हमें frontline worker का vaccination करना है जिसे कि हमारा जो healthcare worker का वेक्सिन था वो यूज हो गया और उनका जो second dose है वो हमने रिजव किया है इसके लिए जो थोड़ी जो आवशक्ता है हमने वो राजी शाषन से बोल दिया है वो हमें उपलब्द हो जाएगी रही बात frontline worker के लिए जो वेक्सिन है वो पहले राजी शाषन से हमें मिलेगा और उसके बाद हम उसका उनका vaccination स्टार्ट करेंगे कि उन सभी का vaccination होना है तो यह सतत प्रक्रिया के तहट वह चलता रहेगा